मार्च 2019 बाबा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, जैसे बाप और दादा दोनों ही निरहंकारी हैं और निष्काम सेवा करते, अपने लिए कोई लोभ नहीं, अपने लिए कोई लोभ नहीं है, ऐसे तुम बच्चे भी बाप समान बनो। कोई स्वार्थ ना हो, फिर सेवा करनी है। प्रश्न है, गरीब निवाज बाप गरीब बच्चों की तकदीर किस आधार पर ऊंच बनाते हैं? हमारी तकदीर कैसे ऊंच बनती है? उत्तर है, बाबा कहते बच्चे घर में रहते सब कुछ संभालते, सदा सदा बुद्धि से यही समझो कि ये सब कुछ बाबा का है। व्यक्ति, वस्तु, जो भी कुछ है, पैसा, धन, संपत्ति है, सब बाबा का है। तो क्या करो, ट्रस्टी होकर रहो। इंपॉर्टेंट वर्ड क्या है? ट्रस्टी। बाबा ने आप पे ट्रस्ट किया है, अब उसको उस हिसाब से यूज करो। ट्रस्टी होकर रहो तो तकदीर ऊंची बनी जाएगी। पर इसमें बहुत सच्चाई चाहिए, ऑनेस्टी पूरी चाहिए आपकी, और पूरा निश्चय हो तो जैसे यज्ञ से पालना होती रहेगी। फिर आप घर बैठे भी घर में ट्रस्टी हो, शिव बाबा के भंडारे से खाते हैं। बाबा को सब सच बतलाना पड़े। आपने अपने लिए भी कोई पैसा यूज करना है तो बाबा से पूछ के, ये नहीं कि मेरा पैसा जहाँ मुझे लगा दूँ मैं, नहीं, बाबा ये यहाँ लगाना है लगा दूँ, ये कपड़े लाने ले आऊँ, ये सामान लाना है ले आऊँ, बाबा से पूछ करके कि बाबा से ले रहा हूँ मैं ये, अब सब बाबा का है ये, तब ऊंची तकदीर बनती है।
भक्ति मार्ग में कुछ निकालते हैं, पाँच रुपये, दस पर दस, पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट, यहाँ हंड्रेड परसेंट बाबा का, फिर उससे ले लेके खर्चा करना। om shanti. भक्ति मार्ग के सत्संगों से ये ज्ञान मार्ग का सत्संग अलग है, विचित्र है। तुमको भक्ति का अनुभव तो है और जानते हो अनेका अनेक साधु संत भक्ति मार्ग के शास्त्र आदि सुनाते हैं, यहाँ तो बिल्कुल ही उनसे अलग है। यहाँ तुम किसके सामने बैठे हो? डबल बाप और माँ। वहां तो ऐसे नहीं है। तुम जानते हो यहाँ बेहद का बाप भी है, मम्मा भी है, छोटी मम्मा भी है। ब्रह्मा बाबा माँ है, मम्मा छोटी मम्मा है। इतने सब संबंध हो जाते हैं। वहां तो ऐसा कोई संबंध ही नहीं है, ना कोई वहां, ना कोई वो फॉलोवर्स ही हैं। वो फॉलोवर्स भी नहीं है, कहते हैं हमारे फॉलोवर्स हैं, फॉलोवर्स भी नहीं है, फॉलो करते नहीं वो तो। वो तो है ही निवृत्ति मार्ग, सब आइसोलेशन मार्ग के हैं। उनका धर्म ही अलग है, तुम्हारा धर्म ही अलग है, रात दिन का फर्क है। ये भी तुम जानते हो। लौकिक बाप से अल्पकाल क्षण भंगुर सुख एक जन्म के लिए मिलेगा, फिर नया बाप नई बातें। यहाँ तो लौकिक भी है, पारलौकिक भी है और फिर अलौकिक भी है। लौकिक से भी वर्षा मिलता है और पारलौकिक से भी वर्षा मिलता है। बाकी ये अलौकिक बाप है वंडरफुल। वंडर क्या में इनसे कोई वर्षा नहीं मिलता है, ब्रह्मा बाबा से कोई वर्षा नहीं मिलता है। हाँ, इंपॉर्टेंट क्या इससे ज्यादा? हाँ, इनके द्वारा शिव बाबा वर्षा देते हैं, इसलिए उस पारलौकिक बाप को बहुत याद करते हैं, लौकिक को भी याद करते हैं। बाकी इस अलौकिक ब्रह्मा बाप को, अलौकिक ब्रह्मा बाप को कोई याद नहीं करते, क्योंकि तुम जानते हो ये है प्रजापिता, यानी पूरी ह्यूमैनिटी का फादर।
ये कोई एक का पिता नहीं है, तभी कहते हैं प्रजा पिता, great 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 grandfather. Shiv Baba को ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर नहीं कहेंगे। लौकिक संबंध में लौकिक फादर और ग्रैंडफादर होता है। यह है ग्रेट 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 ग्रैंडफादर। ऐसे ना लौकिक को ना पारलौकिक को कहेंगे। अब ऐसे ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर से फिर वर्षा मिलता ही नहीं। ये सब बातें बाप ही बैठ समझाते हैं। भक्ति मार्ग की तो बातें ही अलग है, वो तो बातें ही न्यारी हैं। ड्रामा में वो भी पार्ट है जो फिर चलता ही रहेगा। तो बाप बतलाते हैं तुमने कैसे चौरासी जन्म लिए हैं, चौरासी लाख जन्म नहीं है। बाप ही आकर अभी सारी दुनिया और हमको राइटियस बनाते हैं। इस समय धर्मात्मा कोई बनता ही नहीं, राइटियस है ही नहीं कोई, धर्मात्मा कोई बनता ही नहीं। पुण्य आत्माओं की दुनिया ही दूसरी है। जहां पाप आत्माएं रहती हैं वहां पुण्य आत्माएं नहीं रहती। यहाँ पाप आत्माएं पाप आत्माओं को ही दान पुण्य करती है। पुण्य आत्माओं की दुनिया में दान पुण्य आदि करने की दरकार ही नहीं रहती। वहाँ ये ज्ञान रहता नहीं कि हमने संगम पर इक्कीस जन्मों का वर्षा लिया है, नहीं। ये ज्ञान यहाँ बेहद के बाप से तुमको ही मिलता है। इस ज्ञान से क्या होता है? जिससे इक्कीस जन्मों के लिए सदा सुख, हेल्थ, वेल्थ सब मिल जाता है। हेल्थ, वेल्थ एंड हैप्पीनेस सब कुछ मिल जाता है। और वहाँ तुम्हारी आयु बड़ी होती है। नाम ही है अमरपुरी। कहते हैं शास्त्र में दिखा दिया। फिर शंकर ने पार्वती को कथा सुनाई। अब सूक्ष्म वतन में तो ये बातें होती नहीं, सो भी अमर कथा एक को थोड़ी सुनाई जाती है। तो ये है भक्ति मार्ग की बातें जिस पर अभी तक खड़े हैं। सबसे बड़ा गपोड़ा क्या भक्ति मार्ग का? ईश्वर को सर्वव्यापी कहना। ये डिफेम करते हैं लोग, समझते हैं जी सर्वव्यापी क्या क्या भगवान की इज्जत कर रहे हैं। नहीं, ये तो डिफेम कर रहे हैं। ये तो भगवान बाप हमारा है, अदरवाइज आप पे डिफेमेशन केस कर देता, वो मानहानि का दावा कर देता बाबा पर।
तो बेहद का बाप जो तुमको विश्व का मालिक बनाते हैं, उनके लिए कहते हैं सर्वव्यापी है, ठिकर भीतर में है, कन कन में है। अपने से भी जास्ती गलानी कर दी। मैं तुम्हारी कितनी निष्काम सेवा करता हूँ, मुझे कुछ भी लोभ नहीं है कि पहला नंबर बनूं, नहीं, औरों को बनाने का रहता है। इसको कहा जाता है निष्काम सेवा, कोई कामना ही नहीं। तो तुम बच्चों को और, और तुम बच्चों को नमस्ते करते हैं। तो बाबा कितना निराकार और निरअहंकारी है, कोई अहंकार ही नहीं। कपड़े आदि भी वही हैं, ब्रह्म बाबा के भी वही कपड़े हैं, कुछ भी बदला नहीं। नहीं तो लोग सारी ड्रेस बदली करते हैं, इनकी ड्रेस वही साधारण है। ऑफिसर्स की ड्रेस भी बदलाते हैं, इनकी तो वही साधारण पहरवाइश है, कोई फर्क नहीं। बाप भी कहते हैं मैं साधारण तन लेता हूं, वो भी कौन सा, कौन सा तन? जो खुद ही अपने जन्मों को नहीं जानता कि हम कितने पुनर्जन्म लेते हैं। लोग तो चौरासी लाख जन्म कह देते हैं, सुनी सुनाई बातें हैं। फायदा, फायदा इससे कुछ भी नहीं। डराते हैं, फिर डराते हैं, ऐसा काम किया तो गधा कुत्ता आदि बनेंगे। फिर कहते हैं गाय का पूंछ पकड़ने से तर जाएंगे। तभी लोग गाय की इज्जत करते हैं, गाय हमारे को शायद बाद में तार देगी ना, भवसागर से पार करा देगी ये गाय हमारे को, ऐसा कहते हैं जब भक्ति हमारी पूजा करते हैं। अब बाबा ने कहा गाय कहाँ से आई? स्वर्ग की गायें ही अलग होती हैं, वहाँ की गायें बहुत फर्स्ट क्लास होती है। जैसे तुम हंड्रेड परसेंट संपूर्ण, तो वहाँ गाय भी ऐसी फर्स्ट क्लास होती है। फिर कृष्ण दिखाते हैं, कृष्ण गौए चराता था। अब कृष्ण कोई गौ गौए नहीं चराते हैं, उनको क्या पड़ी है, ये वहाँ की ब्यूटी दिखाते हैं। बाकी ऐसे नहीं कि कृष्ण ने कोई गौए पाली हैं, कृष्ण को फिर गवाला ही बना दिया। वहाँ सर्वगुण संपन्न, कहाँ सर्वगुण संपन्न सतयुग का फर्स्ट प्रिंस, और कहाँ गवाला बना दिया। कुछ भी समझते नहीं है, क्योंकि देवता धर्म तो अब है ही नहीं। ये एक ही धर्म है जो प्राय लोप हो जाता है। अब ये बातें कोई शास्त्रों में नहीं है।
तो बाप कहते हैं ये ज्ञान मैं तुम बच्चों को देता हूं। क्यों देता बाबा ज्ञान हमारे को? ये विश्व का मालिक बनाने के लिए। मालिक बन गए फिर ज्ञान की दरकार ही नहीं। तो ज्ञान हमेशा अज्ञानियों को दिया जाता है, तभी तो गायन है ज्ञान सूर्य प्रगटा अज्ञान अंधेर विनाश। अभी बच्चे जानते हैं सारी दुनिया में अंधियारे में है, सारी दुनिया अंधियारे में है। कितने ढेर सत्संग है। ये कोई भक्ति मार्ग नहीं है, ये है सदगति मार्ग। बाकी समय दुर्गति मार्ग। तो यह है सदगति मार्ग, और एक बाप ही सदगति करता है। तुमने भक्ति मार्ग में पुकारा कि आप आएंगे तो हम आपके ही बनेंगे, आप बिगर दूसरा ना कोई, क्योंकि आप ही ज्ञान के सागर हो, सुख के सागर, पवित्रता का सागर और संपत्ति का सागर हो। यानी संपत्ति भी आप ही देते हो। तो कितना माला माल करते हैं, कितना माला माल कर देते हैं। तुम जानते हो हम शिव बाबा से 21 जन्मों के लिए झोली भरने आए हैं, अर्थात नर से नारायण बनते हैं। अब भक्ति मार्ग में कथाएं तो बहुत सुनी, क्या मिला? सीढ़ी नीचे ही उतरते आए, चढ़ती कला कोई की हो ही ना सके। और कल्प की आयु भी कितनी लंबी चौड़ी कर देते हैं। <clears throat> ड्रामा के ड्यूरेशन को लाखों वर्ष कह देते हैं। ये तो अब तुमको पता पड़ा है कल्प है ही 5000 वर्ष का, और मैक्सिमम है 84 जन्म और मिनिमम है एक जन्म। एक जन्म तो मिनिमम सबको लेना ही पड़ेगा, फिर पीछे आते रहते हैं। निराकारी झाड़ है ना, फिर नंबरवार आते हैं पाट बजाने। असल में तो हम निराकारी झाड़ के हैं, फिर वहां से यहां आते हैं पाट बजाने। वहां सब पवित्र रहते हैं, परंतु पाट सबका अलग अलग है। ये बुद्धि में रखो कि हर एक का पार्ट अलग अलग है। हम दूसरे को अपने जैसे देखना चाहते हैं कि हम ये कर सकते हैं, ये क्यों नहीं कर सकता। याद रखो इसका पार्ट ही अलग है, फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी।
ये बुद्धि में रखो और झाड़ भी बुद्धि में रखो। तो सतयुग से कलयुग अंत तक ये बाप ही बताते हैं, ये कोई मनुष्य नहीं बताते, दादा नहीं बताते हैं। एक ही सतगुरु है जो सर्व की सदगति करते हैं, बाकी तो सब गुरु हैं भक्ति मार्ग के। कितने कर्म कांड करते हैं, भक्ति मार्ग का शोई कितना है। ये है रुण्य का पानी, मृग तृष्णा समान। इसमें ऐसे फंसे हैं जो कोई निकालने जाते हैं तो खुद ही फंस जाते हैं। ये भी ड्रामा में नोंद है, कोई नई बात नहीं। तुम्हारा सेकंड सेकंड जो पास होता है सारा ड्रामा बना हुआ है। क्योंकि जो हमने किया वही ड्रामा बना। तुम जानते हो अब हम बेहद के बाप से राजयोग सीख नर से नारायण विश्व का मालिक बनते हैं। तो तुम बच्चों को ये नशा रहना चाहिए। बेहद का बाप पाँच पाँच हजार वर्ष के बाद भारत में ही आते हैं और वो बाप है शांति का सागर, सुख का सागर। ये महिमा पारलौकिक बाप की ही है और तुम जानते हो ये महिमा बिल्कुल ठीक है। सब कुछ एक से मिलता है, वही दुख हरता सुख करता है जिसके सामने तुम बैठे हो। तो तुम अपने सेंटर पर बैठे होंगे तो कहाँ योग लगाएंगे? बुद्धि में आएगा शिव बाबा मधुबन में है, उनको ही याद करते हो। शिव बाबा खुद कहते हैं मैंने साधारण बूढ़े तन में प्रवेश किया है फिर से भारत को स्वर्ग बनाने के लिए। मैं ड्रामा के बंधन में बांधा हुआ हूं, तुम मेरी कितनी गिलानी करते हो और मैं तुमको ही पूजनीय बनाता हूं। कल की बात है, तुम कितनी पूजा करते थे, तुमको अपना राज्य भाग्य दिया, कहां रखा? सब गवा दिया। अब फिर तुमको विश्व का मालिक बनाता हूं। कब किसी की बुद्धि में बैठेगा नहीं, कभी किसी की बुद्धि में बैठेगा नहीं। ये है दैवी गुण वाले देवताएं, है तो मनुष्य, है तो मनुष्य कोई अस्सी या सौ फुट लंबे तो नहीं है, ऐसे तो नहीं कि उन्हों की आयु बड़ी है इसलिए छत जितने बड़े होंगे। कलयुग में तुम्हारी आयु कम हो जाती है तो बाप ही आकर तुम्हारी आयु बड़ी कर देते हैं। इसलिए बाप कहते हैं हेल्थ मिनिस्टर को भी समझाओ, बोलो हम आपको ऐसी युक्ति बताएं जो कभी बीमारी नहीं होना पड़े। <clears throat> ऐसी क्या युक्ति है जो कभी बीमारी ना हो? क्या युक्ति है? भगवानुवाच, भगवान कहते हैं अपने को आत्मा समझ माम एकम याद करो तो तुम पतित से पावन एवर हेल्दी बन जाएंगे। फिर बाबा कहते हैं हम गारंटी करते हैं योगी पवित्र होते हैं तो आयु भी बड़ी होती है। अभी तुम हो राजयोगी, राज ऋषि, और वो सन्यासी तो कभी राजयोग सिखलाई न सके। वो कहते हैं गंगा पतित पावनी है, वहां दान करो। अब गंगा में थोड़ा ही दान किया जाता है, मनुष्य पैसे डालते हैं, पंडित लोग ले जाते हैं, है ना। अब तुम बाप द्वारा पावन बन रहे हो, बाप को देते क्या हो? कुछ भी नहीं। बाप तो दाता है। तुम भक्ति मार्ग में ईश्वर अर्थ गरीबों को देते थे, गोया पतितों को देते थे। तुम भी पतित, लेने वाले भी पतित। अब तुम पावन बनते हो। वो पतित पतित को दान करते हैं। कुमारी जो पहले पवित्र है उसे भी दान देते हैं, माथा टेकते हैं, खिलाते हैं, दक्षिणा भी देते हैं, और शादी के बाद बर्बादी हो ही जाती। कितना फैक्ट बात होता है नहीं, शादी के बाद बर्बादी हो ही जाती। इसको अंडरलाइन कर लेना इसको, ठीक है, क्योंकि ये ड्रामा में नूंध है, फिर भी ऐसा ही रिपीट होगा। भक्ति मार्ग का भी पाठ हुआ, सत्युग का भी समाचार बाप बताते हैं। अब तुम बच्चों को समझ मिली, पहले बेसमझ थे। शास्त्रों में तो है भक्ति मार्ग की बातें, उनसे मेरे को कोई पाते नहीं।
मैं जब आता हूँ तब ही आकर सदगति करता हूँ सभी की, और मैं एक ही बार आकर पुराने को नया बनाता हूँ। मैं हूँ गरीब निवास, गरीबों को साहूकार बनाता हूँ, क्योंकि गरीब तो झट बाबा का बन जाते हैं। कहते हैं बाबा हम भी आपके हैं, ये सब कुछ भी आपका है। बाप कहते हैं ओके, ट्रस्टी होकर रहो, बुद्धि से समझो ये हमारा नहीं है, ये सारा बाप का है। इसमें बड़े सियाने बच्चे चाहिए। फिर तुम घर में भोजन बनाकर खाते हो, गोया यज्ञ से खाते हो, क्योंकि तुम भी यज्ञ के हुए। सब कुछ यज्ञ का हो गया। घर में भी ट्रस्टी होकर रहते हो तो शिव बाबा के भंडारे से खाते हो, परंतु पूरा निश्चय चाहिए, और निश्चय में गड़बड़ी हुई तो तो मिसाल देते हैं हरीश चंद्र का। बाबा को तो सब कुछ बताना है। बाबा कहता मैं गरीब निवाज हूँ। फिर गीत चला, आखिर वो दिन आया आज। और कहा आधा कलब भक्ति में याद किया, अब आखिर मिला। अभी ज्ञान जिंदाबाद होना है, सत यानी सतयुग जरूर आना है। ये बीच में है संगम, जिसमें तुम उत्तम ते उत्तम पुरुष बनते हो, यानी तुम पवित्र प्रवृत्ति मार्ग वाले थे। फिर चौरासी जन्म के बाद अपवित्र बनते हो, फिर पवित्र बनना है। कल पहले भी तुम ऐसे ही बने थे। कल पहले जिसने जितना पुरुषार्थ किया है वो करेंगे और अपना वर्षा लेंगे। तो करना क्या है, साक्षी हो देखते हैं अपना पार्थ को साक्षी करके मेरा पुरुषार्थ क्या चल रहा है। अगर पुरुषार्थ अच्छा है तो प्रारब्ध मिलेगी मिलेगी, पुरुषार्थ नहीं कर रहा हूँ तो प्रारब्ध नहीं मिलेगी। क्लियर समझ सकते हो अपना रिकॉर्ड भी। कल पहले, ठीक है ना, बाप कहते हैं तुम मैसेंजर हो, और तो कोई मैसेंजर पैगंबर होते ही नहीं। सतगुरु सतगति करने वाला एक है, और अन्य धर्म नेताएं आते हैं धर्म की स्थापना करने, तो वो गुरु कैसे ठहरे? कोई भी धर्म स्थापक गुरु नहीं है। मैं तो सबको सदगति देता हूँ। गुरु कौन? जो गति सदगति करे। तो बाबा कहते हैं मैं तो सबको सदगति देता हूँ। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, सदा इसी नशे में रहना है कि शांति, सुख, संपत्ति का सागर बाप हमें मिला है। हमें सब कुछ एक से मिलता है और ऐसे बाप के हम सम्मुख बैठे हैं और वो हमें पढ़ा रहे हैं। इस बात का नशा रखना सारा दिन आज। दूसरा है, उसके लिए अपना अहंकार छोड़ बाप समान निष्काम सेवा करनी है और निरहंकारी होकर रहना है। मैसेंजर पैगंबर बन सबको पैगाम देना है। वरदान, अकाल तखत और दिल तखत पर बैठ। अकाल तखत और दिल तखत पर बैठ, सदा श्रेष्ठ कर्म करने वाले, सदा श्रेष्ठ कर्म करने वाले कर्म योगी भव। कौन है हम? कर्म योगी। हर कर्म में बाबा और हर बाबा की याद में हर कर्म, तो यह है कर्म योगी। तो कर्म योगी क्या कैसे होंगे? जो सदा श्रेष्ठ कर्म करेंगे। वो कैसे होंगे श्रेष्ठ कर्म? जब अपने अकाल तख्त बैठोगे और बाबा के दिल के तख्त पर बैठेंगे। ठीक है। बाबा ने कहा इस समय आप सभी बच्चों को दो तख्त मिलते हैं, एक अकाल तख्त, दूसरा दिल तख्त। लेकिन तख्त पर वही बैठता है जिसका राज्य होता है। राजा बैठेगा तख्त पे तो। जब अकाल तख्त नशीन है, मैं आत्मा इस अकाल तख्त पे बैठी हूं, तो स्वराज्य अधिकारी है, है ना। सेल्फ सॉवरेंटी पूरी है फिर तो, तो स्वराज्य अधिकारी है। और बाप के दिल तख्त नशीन है तो बाप के वर्षे के अधिकारी हैं।
जिसमें राज्य भाग्य सब आ जाता है। तो कर्म योगी अर्थात दोनों तखत नशीन, कर्म योगी अर्थात दोनों तखत नशीन, ऐसी तखत नशीन आत्मा का हर कर्म श्रेष्ठ होता है। क्यों? क्योंकि सब कर्म इंद्रियां लॉ और ऑर्डर पर रहती है। स्लोगन, जो सदा स्वमान की सीट पर सेट रहते हैं वही गुणवान और महान है। कितना सुंदर स्लोगन है, जो सदा स्वमान की सीट पर सेट रहते हैं वही गुणवान और महान है। अगर आप स्वमान में नहीं हो तो किसी अपमान में या अभिमान में हो, ठीक है ना। तो चेक करो, स्वमान में सेल्फ रिस्पेक्ट, अपने को रिस्पेक्ट देते हो। जो अपने को रिस्पेक्ट देगा वो रिस्पेक्टफुल रहेगा और सबकी रिस्पेक्ट करेगा। वो, वो क्या बन जाएंगे? गुणवान और महान। ठीक है, om shanti.